हेलो फ्रेंज, अदाव, नमस्ते, सस्रेकाल, कैसे हो आप सब? वेलकम टू माई योट्यूब चैनल केड़ी आर्ट एंड क्राफ्ट दोस्तो आज की वीडियो में हम फिलो कवर के उपर फैबरिक पेंट डिजाइन बिना के तियार करेंगे इस डिजाइन को आप बैट शिट के उपर भी बना सकते हैं तो आओ बिना तेरी के वीडियो शुरू करते हैं कपड़े को हमने फ्रेम में लगा लिया है इसके उपर हमने पैंसल से एक डिजाइन ड्रॉ किया है यह हमने दो नमर का फ्लैट ब्रश लिया है यह हमने brush के उपर light green color लिया है सबसे पहले हम पत्य के उपर light green color लगाएंगे इस color को हम पुरे पत्य में fill कर देंगे यह हमने dark green color लिया है अब पत्य के center में हम एक line कीज़ देंगे अब इसमें हम sharing देंगे अब हम पत्य के दूसरे set से इसी color से share देंगे अब हमने brush के उपर white color लगाया है अब पत्य के center में हम एक line कीज़ देंगे अब इसके दूसरे set से हम white color की share देंगे अब हम पत्य के इस किनारे से white color की share देंगे इस तरह से हम leaf बना लेंगे अब नीचे की पत्यों में हम light green color करेंगे इसके साथ हम yellow attach देंगे इन पत्यों में हम खाली green color ही भरेंगे इसमें हम yellow का टस्ट नहीं देंगे यहां पर हम सबसे पहले green color करेंगे अब इन में हम yellow का टस्ट देंगे इसी तरह पत्यों में आप खाली green color भी रख सकते हैं और कहीं कहीं पर आप yellow का टस्ट भी दे सकते हैं सारी पत्यों हम इसी तरह ऐसे बना लेंगे झाली बना लेंगे जीरो नमबर के बरस से इन रौंड में हम पिंक कलर भर देंगे अब इन छोटी पत्तियों में हम पिंक कलर भरेंगे यह हमने जैलो कलर लिया है अब फ्लावर के अंदर हम जैलो कलर भरेंगे यह हम जैलो कलर में हम जैलो कलर भरेंगे जैलो कलर भरेंगे अब हम रेड कलर की शेर देंगे अब हम दूसरी पत्ति में यह अलो कलर भरेंगे इसके उपर भी हम रेड कलर की शेर देंगे इसी तरह हम पूरी पत्तियों में यालो और रेड कलर को फिल कर लेंगे आए झाल झाल फ्लावर के अंदर खाली स्पेस में हम रेड कलर भर देंगे अब इसके उपर हम यलो कलर से डॉट बना देंगे अब हम औरन्ज कलर से यहां पे एक फ्लावर बनाएंगे झाल झाल अब इस फूल में है पहले हम वाइट कलर भरेंगे अब वाइट के उपर हम पिंक कलर से शेड देंगे अब ब्रस को साफ करके हम पिंक और वाइट कलर को इस तरह से मिक्स कर लेंगे इस फिलावर में पहले हम वाइट कलर फिल करेंगे अब उपर से हम पिंक कलर की शेड देंगे अब ब्रस को साफ करके हम पिंक और वाइट कलर को इस तरह से मिक्स कर लेंगे अब इस फिलावर में हम वाइट कलर से इस तरह से शेड देंगे अब डार्क पिंक कलर से हम इस फिलावर की आउटलैन कर देंगे इसी तरह दूसरे फिलावर की आउटलैन कर देंगे अब डार्क ग्रीन कलर से हम इनकी टेहनिया बना देंगे देंगे हुट खाथ युटारी करें टक्राथ। वाइट कपड़े के उपर फैब्रिक पेन से यह हमारा पिलो कपड़ डिजाइन बनकर तेयार है वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और कुमेंट करके बताईए आपको यह वीडियो कैसी लगी अगर आप हमारे चैनल को पहले बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्क्राइब कीजिए और नए नए वीडियो देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करें थैंक्स फॉर वाचिंग